हेलो एवरीवन, आज है 30 जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Suzlon Energy के बारे में। पिछले कुछ दिनों से लगातार तेजी है, आज भी 5% का अपर सर्किट लग चुका है। यहाँ पर अगर आप एक महीने का ग्राफ देखो तो 28% की तेजी है और जो रिजल्ट्स के बाद तेजी आई है वो वाकई में काफ़ी बड़ी है। पिछले दो दिनों से लगातार 5-5% की तेज़ी यहाँ पर देखने को मिल रही है और देखा जाए तो बेहतरीन रफ्तार की तरफ ये बढ़ता हुआ नज़र आया ज़रूर है। एक बार जब इसने पचास रुपये का लेवल तोड़ा तो कहीं ना कहीं ब्रेकआउट का सिनेरियो यहाँ पर दिखाया है। बात करेंगे वीडियो में इसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोज़ हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो सुजलॉन का शेयर सिक्सटी एट रुपीज़ का है, एक महीने में अट्ठाईस परसेंट की तेज़ी है। हालांकि तेज़ी पिछले एक हफ्ते में ही आई है और जहां तक एक साल की बात करोगे तो दो सौ साठ परसेंट का ग्रोथ है, हाईएस्ट लेवल पे पहुंच चुका है ये। इससे पहले अगर आप देखो तो पचास रुपये का एक रेजिस्टेंस यहाँ पर ज़रूर था और उसके बाद पचपन रुपये का एक, एक शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पर रेजिस्टेंस बना था और जैसे ही वो लेवल तोड़ा एक ब्रेकआउट का सिनारियो यहाँ पर देखने को मिल गया। और मैंने पहले भी कहा था कि मैं इसको लॉन्ग टर्म के लिए अपने पोर्टफोलियो में रखना पसंद करूँगा। यहाँ पर देखो, हालांकि अगर आप मेरे चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो जब कोविड के टाइम पर 2020, 22, 23 तक का जो टाइम था तब मैंने कहा था कि मैं इसको स्विंग ट्रेड के लिए इस्तेमाल करूँगा, लोअर लेवल पे खरीदो, हायर पे बेच के भाग जाओ। लेकिन जैसे ही 2023 में खबरें आना शुरू हुई थी कि भैया इन्होंने तीसरी बार अपने डेट को रिस्ट्रक्चर करा और अपने ऑलमोस्ट डेट फ्री हो चुके थे, ये पैसा रेज करा उसके बाद फ़ौरन, और कई सारे बड़े प्रोजेक्ट भी इनको मिल रहे थे। और जिस तरीके से रिन्यूएबल एनर्जी में कई सारी पावर कंपनी इन्वेस्ट कर रही थी, मैंने कहा था कि अब यहाँ पर लॉन्ग टर्म का गेम खेलना चाहिए, अब यहाँ पर स्विंग ट्रेड नहीं करना चाहिए, अब इसको खरीद के और भूल जाओ। बीच बीच में अप्स एंड डाउन्स आते रहेंगे लेकिन खरीदो और भूल जाओ, कोई दिक्कत की बात यहाँ पर नहीं है। और मैं अभी भी अपने उसी स्टेटमेंट पर कायम हूँ। मुझे लगता है कि यहाँ पर खरीदो और भूलने वाला ही किस्सा होना चाहिए। लेकिन हाँ, ये बात ज़रूर है कि जाहिर से देखो, अगर ये अट्ठाईस परसेंट दौड़ चुका है ना पिछले एक हफ्ते में, तो हो सकता है कि यहाँ से अगर चार पाँच परसेंट और भाग जाएगा तो फिर एक टाइम आएगा जब ये कंसोलिडेट करेगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे इसने तेज़ी दिखाकर, मतलब जब बयालीस पे गया था ये, आपको अठारह से भाग के जब बयालीस पे गया था तो कुछ टाइम इसने बिताया था, अगर आप देखो थोड़ी बहुत गिरावट के साथ कुछ टाइम बिताया था, फिर भागा था ये, फिर गिरावट के साथ कुछ टाइम बिताया था, फिर धीरे धीरे थोड़ी बहुत तेज़ी आई थी और अभी एक झटके में जब तेज़ी आई है तो कहीं ना कहीं अगर यहाँ से थोड़ा सा और फर्दर दौड़ जाएगा, अगर पा-, पाँच दस परसेंट की और तेज़ी दिखाएगा तो फिर ये कंसोलिडेट दोबारा ज़रूर करेगा। लेकिन बिल्कुल वही होगा कि तीन चार महीने के लिए कंसोलिडेट किया, वापस तेज़ी दिखा दी, तो ये सीन भी यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर अगर आप बात करोगे इस कंपनी को लेकर तो एनालिस्ट का क्या रवैया है वो हम यहाँ पर जानेंगे। तो यहाँ पर देखो सुजलॉन को लेकर अगर, अगर आप देखो तो मल्टीपल ब्लॉक डील्स यहाँ पर हुई ज़रूर है।
और तेज़ी की वजह भी ये है कि मल्टीपल ब्लॉक डील्स यहाँ पर हुई है। जून क्वार्टर के नंबर भी अच्छे थे, उतने बुरे नहीं थे। Multiple block deals have been place in Suzlon Energy on Tuesday as many as 21.9 lakh shares, जो 0.40% का ये जो स्टेक बनता है, जिसकी वैल्यू तकरीबन 90 करोड़ के आसपास की है। और जो हैंड एक्सचेंज हुए हैं वो 68 रुपीज़ के दाम पर है। ये आज की बात हम कर रहे हैं, ठीक है। तो आज मल्टीपल ब्लॉक डील्स हुई यहाँ पर और यही सबसे बड़ी वजह भी है। और जहाँ तक बात करी जाए इस कंपनी को लेकर तो ब्रोकरेज फर्म आनंद राठी ने हालांकि इसको डाउनग्रेड करा है और होल्ड रेटिंग दी है फ्रॉम अर्लियर जो इनकी पहले बाय रेटिंग थी उसको इन्होंने अब होल्ड की रेटिंग दी थी, क्योंकि क्योंकि जाहिर सी बात है ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ये दौड़ चुका है। और यहाँ पर उनका टारगेट प्राइस अब सिक्सटी नाइन रुपीज़ का है। मॉर्गन स्टैनली अभी भी यहाँ पर ओवरबोट है और उनका जो टारगेट प्राइस है वो सेवेंटी थ्री रुपीज़ के आसपास देखने को मिल रहा है। अगर बात करिए आनंद राठी के जिगर पटेल की तो उनका कहना है कि this breakout is significant as indicate the shift in the market sentiment potentially heralding the new upward trend. The bullish outlook is further supported by the monthly relative जो आर एस आई इंडेक्स है उसको लेकर and which has entered the overbought zone. उनका कहना है कि अभी ये ओवरबोट जोन में है। उनको लगता है कि looking ahead the 55 rupees is expected to serve as a solid support and proving the floor for the stock price. और यहाँ पर जो रेजिस्टेंस आएगा वो 75 रुपीज़ के आसपास हो सकता है। 75 रुपीज़ का रेजिस्टेंस होगा और और 55 रुपीज़ का यहाँ पर एक सपोर्ट लेवल उनका कहना है। जैसे कि मैंने कहा कि यहाँ से अगर 5-6% और दौड़ जाएगा तब डेफिनेटली थोड़ा बहुत ठंडा ज़रूर होगा, मतलब थोड़ा सा बहुत कूल करने की कोशिश होगी यहाँ पर। और जहाँ तक इनके वॉल्यूम्स की बात करें तो आज बड़ी क्वांटिटी में ट्रेडिंग हुई, अभी भी बाज़ार ऑन ही है और यहाँ पर 11 करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर ऑलरेडी ट्रेड हो चुके हैं। और एक इसका जो मार्केट कैप है वो 93,000 करोड़ से भी ज़्यादा का देखने को मिल रहा है। कंपनी को लेकर अगर बात करी जाए तो यहाँ पर जियोजीत फाइनेंशियल सर्विस का भी बाय कॉल है, यहाँ पर 73 रुपीज़ का टारगेट है। और जहाँ तक according to money control user देखें तो 100% लोग कह रहे खरीदारी करो। कंपनी को लेकर अगर देखा जाए तो देखो डिविडेंड तो ये पे नहीं कर रहा है, लेकिन मुझे लगता है शायद अगले साल से या फिर उसके बाद से ये डिविडेंड पे आउट करना स्टार्ट कर सकता है। रीज़न सिंपल सा है कि अब तक कोई कोई उतना बड़ा प्रॉफिट कर नहीं रहा था, लेकिन अब धीरे धीरे अच्छा प्रॉफिट कर रहे हैं ये लोग। और रिजल्ट्स भी जो इनके अभी हाल फिलहाल में आए थे 22 जुलाई को, उसके बारे में भी बात करेंगे। हालांकि रिजल्ट्स जब आए थे तब हमने उसके बारे में बात करी ज़रूर थी। और जहाँ तक वैल्यूएशन की बात करें तो देखिए अब ये महंगा है, 102 103 का पी है इसका, जो कि सेक्टर पी 54 के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा हाई है। हालांकि देखो अभी जो तेज़ी आ रही है उसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो वो जो मल्टीपल ब्लॉक डील्स हो रही है और जो इंस्टीट्यूशंस अब यहाँ पर एंट्री करते नजर आए हैं वो यहाँ पर ज़रूर है। 60% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। फाइनेंशियल्स भी अगर आप देखते हो इस कंपनी के तो जैसे कि लास्ट क्वार्टर में देखो तो 2045 करोड़ के इनके रेवेन्यू थे जो कि कम थे, क्योंकि इससे पहले के क्वार्टर में 2200 करोड़ के थे। लेकिन अगर आप पिछले साल से कंपेयर करोगे जो कि 1370 करोड़ का था तो उसके मुकाबले अच्छे रेवेन्यू है और प्रॉफिट काफ़ी अच्छा, 302 करोड़ का मुनाफा कमाया, जबकि इससे पहले भले ही 2200 करोड़ का रेवेन्यू था लेकिन प्रॉफिट सिर्फ 255 करोड़ का था, तो मार्जिन अच्छे हो रहे हैं। और मैंने पहले भी कहा था कि इनके प्रॉफिट्स आप, आपको बढ़ते नजर आएंगे। रीज़न सिंपल सा है कि अब तक क्या हो रहा था कि कंपनी कर्जे में थी तो बहुत सारा जो उनका पैसा था वो उस कर्जे को चुकाने में जा रहा था, लेकिन अब जब कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री हो चुकी है तो कहीं ना कहीं वो कर्जा चुकाने में पैसा नहीं जाएगा, तो वो एक्चुअली में रिफ्लेक्ट होगा आपके प्रॉफिट्स में और वो देखने को मिल भी रहा है। और जहां तक इनके शेयर होल्डिंग को लेकर देखें तो जो प्रमोटर की होल्डिंग वो थर्टी, थर्टीन पॉइंट ट्वेंटी सेवन है, एक भी शेयर गिरवी नहीं है और लगातार इंस्टीट्यूशन खरीदारी यहाँ पर कर रहा है। जैसे कि Mutual Fund अगर हम देखें तो 1.86% से ख-, मतलब बढ़कर 3.82 पर आए थे जून क्वार्टर में। और जिस तरीके से अभी हम तेज़ी देख रहे हैं, मुझे हैरानी नहीं होगी कि शायद सितंबर में भी इंस्टीट्यूशन की बाइंग आपको देखने को मिली हो। यहाँ पर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस अगर आप देखो 4.44% से 5.34 पर वो भी आए हैं। एफ आईज भी अगर आप देखो तो 19.57 से बढ़कर 21.53 पर वो भी आए हैं। तो इंस्टीट्यूशंस ने खरीदारी करी है, जम के खरीदारी करी, चाहे वो Mutual Fund हो, डोमेस्टिक हो या फिर एफ आईज हो, लेकिन बिकवाली किसने करी है? रिटेल और अदर्स ने। जो 25.93% की होल्डिंग थी रिटेल इन्वेस्टर की वो घटकर 23.61 पर आई है। अदर पार्टीज की भी जो होल्डिंग 34.89% की थी वो भी घटकर 32.90 पर आई है। तो दोनों ने यहाँ पर बिकवाली करी है, प्रमोटर जहाँ थे वहीं पर है। ओवरऑल अगर मैं बात करने जाऊँ Suzlon को लेकर तो अगेन मैं कहूँ कि कंपनी खराब नहीं है, लेकिन जैसे कि मैंने कहा यहाँ से थोड़ा और ऊपर जाएगा तो कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस लेवल टकराएगा इससे और फिर लंबे समय का कंसोलिडेशन आपको दिखाएगा, फिर दोबारा भागने के लिए तैयार होगा। तो है तो देखो लॉन्ग टर्म का जो रवैया है, मैं पहले भी बोल चुका हूँ, मैं अब भी कहूँगा, खरीदो और भूलने वाला शेयर है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर फ्रेश बाइंग की जहाँ तक बात करते हैं तो यहाँ से अब रिस्क ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाता है और रिवॉर्ड कम है मेरे हिसाब से। लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा कि अगर आप खरीदारी करना भी चाहते हो तो आपका जो नज़रिया है वो बाई ऑन डिप्स का होना चाहिए, ना कि आप किसी एक लेवल पर बहुत सारे शेयर्स खरीद के बैठ जाओ। थोड़ी बहुत क्वांटिटी ऐड करना चाहो करो, बाकी की जो क्वांटिटी है वो हर 10% के या फिर 15% के डिक्लाइन पे धीरे धीरे ऐड करने के मौके आपको यहाँ पर ढूंढने चाहिए। अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। ये वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Suzlon Energy के बारे में क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.